Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी Causes of accidents के बारे में, यानी कि accidents होने के कारण क्या-क्या होते हैं। हम सब ने देखा है कि सेफ्टी हम रखते हैं, ठीक है, सेफ्टी तो हम रखते हैं, पर अब हमें ये पता करना है कि accidents क्यों होते हैं, इनके causes क्या-क्या होते हैं, ऐसे क्या कारण होते हैं जिनकी वजह से accident जो है वो क्रिएट होते हैं। तो आज इन्हीं के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले accident causes क्या होते हैं? अनसेफ एक्ट। कोई भी पर्सन होता है, जब वो एक अनसेफ एक्ट वहाँ क्रिएट होता है, मैं आपको अनसेफ एक्ट और कंडीशन के बारे में पहले ही बता चुकी हूँ। तो अनसेफ एक्ट जो है वो जब क्रिएट होता है तो क्या होता है, इंजर्ड पर्सन जो है एक accident की वजह से पर्सन इंजर्ड हो जाता है और कंडीशन जब क्रिएट होती है तब ये एक्ट बनता है, ठीक है। तो क्या होता है, घूम फिर के कोई भी एक हैज़ार्ड है उसके कांटेक्ट में कोई पर्सन आ जाता है तो ये सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले जब आप अनसेफ कंडीशन जो बनती है तब क्या होता है, अगर हम तभी उसको रोक लें तो हम बहुत हद तक accidents रोक सकते हैं। मेन कॉज क्या होता है, अनसेफ कंडीशन और अनसेफ एक्ट का होना। तो जब भी हम अनसेफ कंडीशन बनती है, देखिए बनती तभी है ये कंडीशन जब न जाने अनजाने में हम ही कुछ ऐसा कर देते हैं कि इस तरीके की कंडीशन जो है वो क्रिएट होती है। अगर हम बिल्कुल सेफ्टी के साथ काम कर रहे हैं और इस तरीके की कंडीशन अगर देखते हैं और हम उसे वहीं एलिमिनेट कर देते हैं उस टाइप के हैज़ार्ड को, तो हम ऐसी चीज़ों से बच सकते हैं। पर जब हम ये देखने के बाद भी नहीं इसे कुछ भी करते हैं, इस पर कोई वर्क नहीं करते हैं, तो अनसेफ एक्ट और कंडीशन बन जाता है, कंडीशन से एक्ट बन जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले मेन कॉज जो है वो accident होने का वो यही है कि अनसेफ एक्ट और कंडीशन का बनना। जितनी हद तक हम इसे रोक सकते हैं उतना ज़्यादा हम accident कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। Accidents तभी होते हैं जब वर्क प्लेस पे आप केयरफुली वर्क ना कर रहे हों। इन केस आपने कोई ऐसी सिचुएशन देखी, कोई नियर मिस देखा या कुछ भी देखा, उस पर आपने अगेन कोई एक्शन नहीं लिया तो ये सिचुएशन बन सकती है, या फर्स्ट टाइम पे ही आपने इसको इग्नोर कर दिया तो ये सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। तो जो भी हो रहा है वहाँ उसको एकदम देखना कि इसका मेन कॉज ऑफ रीज़न क्या था, रूट कॉज क्या था इसका। उसके बाद अगर हम अपनी सेफ्टी प्रिवेंशन जो है तब ये चीज़ चेक करने के बाद लगाते हैं तो बहुत हद तक हम ऐसी चीज़ें होने से रोक सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा काम ही क्या हुआ कि ऐसी चीज़ों को एलिमिनेट करना वर्क प्लेस से। इस टाइप के हज़ार्ड हो रहे हैं तो हम कोशिश करें अनसेफ एक्ट और अनसेफ कंडीशन को एलिमिनेट कर सकें, ठीक है। तो इसके लिए क्या, जो भी आसपास हैं वर्क प्लेस के, उन सब का भी तो ट्रेंड होना ज़रूरी है, उनको भी तो नॉलेज होनी चाहिए कि इस तरीके की सिचुएशन अगर क्रिएट करेंगे तो इस तरीके के accident हो सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं बार बार बताती हूँ कि उन्हें वेल ट्रेंड करना, ठीक है। तो accident के causes क्या हुए, सबसे पहले अनसेफ एक्ट और अनसेफ कंडीशन।
अब बेसिक कॉजेज़ के बारे में अगर जानें तो पर्सनल फैक्ट्रीज़ में क्या करते हैं, लेक ऑफ नॉलेज रहती है उन्हें, इस वजह से क्या होता है वो accidents, अनसेफ एक्ट और अनसेफ कंडीशन आती हैं सामने देखने को, ठीक है। इम्प्रॉपर मोटिवेशन, फिजिकल और मेंटल कंडीशन, ठीक है, और एबिलिटी, ठीक है। क्या होता है, कोई भी पर्सन होता है उसको ऐसा काम दे दिया जाता है जो उसकी एबिलिटी से ही बाहर है, उससे इतना काम कराया जाता है जिसकी वजह और उसे मोटिवेशन ना देना, ठीक है। हर वर्कर को मोटिवेट करते रहना चाहिए, कोई भी काम हो रहा है, अच्छा काम कर रहा है तो उसे मोटिवेट कीजिए और साथ ही उसे अप्रिशिएट कीजिए। उसका जो भी काम है वो किस तरीके से वो कर रहा है ये भी करना बहुत ज़रूरी है, उनको सब चीज़ के बारे में बताना, ठीक है। और सबसे पहले लेक ऑफ नॉलेज, उन्हें नॉलेज अच्छे से प्रोवाइड करानी चाहिए। ये सब कैसे हो सकता है, INTRAINING से। अगर हम TRAINING प्रोवाइड करेंगे तो बहुत हद तक हम ये सारी चीज़ें कंट्रोल में कर सकते हैं, ठीक है। जॉब फैक्टर्स क्या होते हैं, जैसे कि फिजिकल एनवायरनमेंट, ठीक है, जब भी वो जिस भी इन्वायरमेंट में कर, काम कर रहे हैं वो उन्हें प्रॉपर पीपीज़ यूज़ किए हैं या नहीं, कोई भी इक्विपमेंट वो यूज़ कर रहे हैं वो तरीके से यूज़ किया जा रहा है या नहीं, और जो भी MENTAINANCE है वो ठीक से वहाँ किया जा रहा है या नहीं, प्रॉपर हाउस कीपिंग हो रही है या नहीं। देखिए ये सारी चीज़ें कब आती हैं, जब हम वेल ट्रेंड करते हैं पर्सन को, उसे सेफ्टी के रूल समझाते हैं, सेफ्टी के फंडामेंटल समझाते हैं, सेफ्टी की जो भी सेफ्टी का जो भी महत्व है, इम्पोर्टेंस है, वो समझाते हैं, तो वो जो सामने वाला वर्कर है, पर्सन है, वो सारी ये चीज़ें अपने रेगुलर वर्क में लाते हैं। कोई भी जॉब वो कर रहे हैं तो वो केयरफुली करना शुरू करते हैं, जिससे कि वो भी उस accident को रोक सकें, ठीक है। क्योंकि जब हम किसी भी ऐसी हज़ारिया सिचुएशन के एक्सपोज में, एक्सपोज़र में आते हैं, अनसेफ फैक्टर कंडीशन के एक्सपोजर में आते हैं, तो हम बहुत हद तक हार्म हो सकता है हमारी इंडस्ट्री को, हमारी फैक्ट्री को, वर्क प्लेस को और पर्सन को, ठीक है। तो दोनों चीज़ें ये इस तरीके की हो सकती हैं। तो हमें क्या करना है, बेसिक कॉजेज़ हमें हटाने हैं वहाँ से, जो भी रूट कॉज हो रहे हैं उन पे ध्यान रखना है। इन केस मान लीजिए accident हो भी गया तो उसका रीज़न क्या था, ये रीज़न था, तो उस चीज़ को एलिमिनेट ही कर देना वर्क प्लेस से। कुछ ऐसी सिचुएशन बनाना कि वो चीज़ दोबारा ना होने पाए, वो चीज़ रिपीट ना हो बस। तो इस तरीके से हम बेसिक कॉजेज़ हटा सकते हैं अपने वर्क प्लेस से। देखिए इस तरीके से ये रूट जब भी कॉजेज़ होते हैं, accident होते हैं, तो इस तरीके की चीज़ें देखने को सामने आती हैं। जैसे 300 क्या होते हैं, नियर मिस इंसिडेंट्स हो जाते हैं, नियर मिस हो गया, समझ गए ना आप, जैसे कि चोट ना लगने पाए पर अगर इन कॉन्टैक्ट आ जाते तो चोट लग सकती थी। 29 माइनर इंजरीज होती हैं और 1% जो है मेजर इंजरीज होती हैं। ये कब सेफ्टी रखने के बाद ये सब हो रहा है, तो हम बहुत हद तक ये है कि हम सेफ रह पा रहे हैं, पर माइनर इंजरीज और नियर मिसेस के इंसिडेंट्स बहुत सारे हैं। तो हम कोशिश करें कि हमारे जो वर्क प्लेस है उसमें ऐसी चेंजेस लाएं कि हम नियर मिस से भी बच सकें। नियर मिस में हालांकि कोई हार्म नहीं होता है, पर्सन को नहीं होता है, पर हाँ हो सकता है प्रॉपर्टी हार्म इसमें हो सकता है, ठीक है।
तो क्या है, हमें तो सारी चीज़ें सेव करनी है, हमें मटेरियल हार्म भी नहीं होना चाहिए। अब अगर मान लीजिए पर्सन हार्म तो नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, वो सेफ़ रहा, अच्छी बात है, पर हमारा कुछ लॉस तो उसमें हो सकता है ना। मान लीजिए कोई सामान गिरा, टूट गया, तो लॉस तो होना ही है। तो इस तरीके से क्या है, हमें सारी चीज़ें मेंटेन रखनी है, सेफ्टी मेंटेन रखनी है, इन्वायरमेंट मेंटेन रखना है, सेफ्टी के साथ पर्सन जो काम कर रहे हैं उनको भी सेफ़ रखना है और हमें अपना प्रॉफिट भी रखना है, ऐसा ना हो हमें लॉस हो रहा हो, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, इस तरीके का ग्राफ सामने आया है। तो हम अगर अपने रूट कॉज पर ध्यान दें तो हम ये सारी चीज़ें भी अवॉइड कर सकते हैं अपने वर्क प्लेस से। देखिए इस तरीके से एक्सपोजर टू हज़ार्डस सिचुएशन क्या होता है, अटेंशन हमें देना चाहिए हज़ार्ड्स पे, ठीक है। हमें देखना होगा कि पर्टिकुलर हज़ार्ड क्या था, डिसीज़न क्या लेना है हमें, सेफ बिहेवियर क्या रखना है, अनसेफ बिहेवियर क्या था, चेंज क्या कर सकते हैं, accident कैसे हुआ था, हम accidents कैसे रोक सकते हैं, रिस्क क्या है, रिस्क को हम कैसे टॉलरेट कर सकते हैं, हम कैसे अपने पर्सनस को बता सकते हैं इसके बारे में, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, एक हम प्लानिंग कर सकते हैं कि हम कैसे हज़ार्ड पर कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आज आपको Causes of accidents के बारे में बताया और हम उसे कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं उसके बारे में बताया। अगर हम उसके एक्सपोजर में आ जाते हैं तो हम क्या-क्या लॉस हो सकते हैं और हम कैसे बच सकते हैं, क्या-क्या हम कर सकते हैं, इन सब के बारे में बताया। So thank you.